अलो फ्रेंट्स वेलकम तो मैं चैनल सेजिट भेया में हम गोपाल और आज हम एसी विर्मागों करेंगे चेप्टर नम्पर एट और क्वेशन नम्पर सेवन क्या है एक परसन है जो होरिजंटल रोड पर मुझ कर रहा है और इसके हाथ में मास है 2 kg ठीक है और यह कितना डिस् इसने यहां पर प्लोग रख रख रहा है ब्लोग का मास क्या है 2 kg इस ब्लोग को लेके जाए और इन दोनों का bullish Heartson encouragement. उस पूरे सिस्टम का. पार सन का और block का acceleration क्या है? Giftी लेट हें. दिक ये block को लेके जा रहा है. तो यहां पर कौन कौन ससी force लग रहा है वो धेख लोक हो? यहां पर अगर mass है, तो नीचे तो लग रहा ml ग रहा mg और उपर noormal लग जिसकी वेज़ा से ब्लोक निचे नहीं जा रहा है, तो अगर नॉर्मल और Mg बैलेंस होगा तभी ये स्टेट जा पाएगा, तो नॉर्मल उपर लग रहा है और इसका displacement है इस डिरेक्शन, इस डिरेक्शन में इसका displacement है, तो नॉर्मल के वेज़ा से वर्क डन क्या होगा, जी system आगे move कर रहा है, तो इस small block को देखूँ, सिर्फ इस block को देखूँ मैं, person को नहीं देखू, block को देखू, तो यह यहाँ पर पूरे frame का acceleration A है, तो इसके उपर एक pseudo लगएगा, pseudo किता लगएगा, acceleration के opposite, यानि यहाँ पर एक pseudo force लगएगा, right, Fp, pseudo force लग रहा है, अब इस pseudo force क लगएगा, तो इसको जैसे block को लगए जा रहा है, तो आगे जाएंगे तो pseudo force लगएगा, इसको रोकना के लिए अपना हाठी के उपर friction लगएगा, यहाँ पर friction की value कतनी होगी, pseudo force की जितनी होगी, वरना अगर यह value ऊतनी नहीं हुई, वरना अगे तो block अगे जाएगा, उस प्लेट ये टाइल की उपर ब्लो के रखते हो फिर अपने आक्सालाइशन बढ़ा तो क्या होगा वो ब्लो के तरा आपके घिरेगा तो यहां पर फिक्षेन जरूरी आपको उसको रब सर्फैस पर रखना पड़ेगा और फिक्षम के वैलिए कितनी यह नहीं ची जितनी जो कि friction के equal होगा, तो अब देखो यहाँ पर friction की direction इधार है और displacement भी इधार है, तो work done क्या होगा, force into displacement, force work done आजाएगा अपना, force dot displacement, दोनो एक ही direction में है, कोई problem नहीं, कितना आजाएगा, force कितना तरह का 1 newton, displacement कितना है, 40, तो answer क्या आजाएगा, 40 joules, clear है, force और displacement, same direction, तो दोनो simply multiply होगे, यहाँ पर normal और displacement दोनो perpendicular direction में, तो work done क्या जाएगा, 0 आजाएगा, यह 3 मिनट का होगा,